हेलो स्टुड़न वेल्कम लोगे चल्माइब बच्चों कैसे हैं आप लोग क्लास 11, क्लास 12, J, N, A, C, U, T किसी भी तरह का बच्चा अगर ये वीडियो देख रहा है तो बच्चों ये वीडियो आप लोगे बहुत इंपॉर्टन होने वाली है साइन 18 डिगरी की वैल्यू बहुत इंपॉर्टन है कई कोश्चन में इसका यूज होता है कैसे कैसे कोश्चन आते हैं और साइन डिगरी कैसे निगलती है क्या प्रूव है इसका वो मैं आपको इस वीडियो बताना जा रहा हूँ आए स्टार्ट करते हैं तो बच्चो साइन 18 डिगरी कैसे निगलती है सबसे पहले इसका आप देखिएगा साइन 18 डिगरी वट इस वैल्यू ओफ साइन 18 डिगरी बच्चो अब मुझे एक बाप बताओ 18 का ऐसा कौन सा मुल्टिपल है जो हमारा स्टेनर्ड अंगल तक होता है स्टेनर्ड अंगल का मतलो बगया 30 डिगरी 60 डिगरी 45 डिगरी 90 डिगरी तो अगर देखा जाए तो 18 इंटू 5 दैट इस इकोस तो 90 डिगरी तो कुछ दरीक लिए बच्चों मैं मान रहा हूं 18 डिगरी को थीटा तो आप मुझे एक बाप बताओ तो 5 थीटा इकोस तो 90 डिगरी हो गया यस और नो कुछ दरीक लिए मैंने मान लिया 18 डिगरी को थीटा के एकवल अब हमारे पास जो फॉम्लेस होते हैं वो 2 थीटा और 3 थीटा के होते हैं 5 थीटा का फॉमलला हमारे पास नहीं होता तो मैं इसको ब्रेक कर रहा हूं तो 3 थीटा प्लस 2 थीटा में that is equals to 90 यहीं आप लोग करना है ध्यान से देखना ही प्रोसेजर आपको फॉल्व करना है उसके आप बच्चों एक ही धान अखने हैं आपको बड़ा वाला जो हमारा एंगल है 3 थीटा उसको उस तरफ लेके जाना है देन टेकिंग साइन और ब प्रोसेजर यह है 3 थीटा को दले जाओ बड़े वाले को and then taking sign of both the side that is the processor अब बच्चों जब हमने sign डे लिया अब हमें क्या मिला चरो देखते हैं यहाँ पर formula 2 sin theta cos theta यहाँ पर that is cos 3 theta got it अब यहाँ पर आप लगा लोगे cos 3 theta का formula जो हमारा formula होता है बच्चों 4 cos cube theta minus 3 cos theta that is a formula अब इन दोनों में से अगर आप cos theta common निकालते हो cancel out हो जाएगा आप ध्यान से देखना बच्चों यह बच्चों यह बच्चिया आपका 4 cos theta minus 3 यह आपका cancel out हो गया अब हमारे पास क्या बच्चिया 2 sin theta 4 cos theta उसको मैं लिग दिया sin square में क्योंकि मैं पूरा का पूरा question sin में change कर करने जा रहा हूं ताकि मेरी कोई एक equation बन जाए है और मेरी value निकला है sin की क्योंकि मुझे sin 18 की value निकालनी है और 18 मैंने माना हुए theta एक चुर में मुझे sin theta की value निकालनी है जो यहां से निकल कराएगी equation बनने के बाद तो चलो फटावर इसको बना लेते है equation क्या equation बनती है यह equation बन जाएगी बच्चो आपको 2 sin theta 4 minus 4 sin square theta minus 3 तो अगर देखा जाए तो हमारी equation बन गई 4 sin square theta हम इदर लिए प्लस 2 sin theta चार में तीन गया एक तो बच्चो इदर आके आपका हो गया minus का एक this is your equation इसको आपको solve करना है solve करने के लिए मेरे को board मिटाना पड़ेगा मैं board मिटा रहो फटावर उतार लीजेगा चले मैंने board रफ करके आपको equation लिख दिया है यह थी मेरी equation बच्चो अब इसमें मैं कुछ यहर के लिए मान रहा हूं sin theta को x तो अगर आप ध्यान से देखें तो क्या मेरी यह quadratic equation नहीं बन गई यह आपको solve करनी आती है आपको पता है discriminant क्या निकलेगा b square minus 4a into c that is equals to 20 clear x c value कितनी निकलाएगी minus b plus minus root discriminant upon 2 into a clear तो बच्चो आप खुद देखो कि अगर मैं इसको solve करूँँगा तो यह आजाएगा minus 2 plus minus 2 root 5 upon 2 into 4 2 common निकले cancelled out हो गया तो we have two values एक तो minus 1 plus root 5 upon 4 एक minus 1 minus root 5 upon 4 these are other two values ध्यान से देखो हमें निकालना था x x क्या है बच्चो x है sin theta जो मैंने माना है और theta क्या था बच्चो 18 degree यानि कि हम लोग की values sin 18 की यह दो values निकल कर आई है है बट बट साइन 18 डिगरी आपको पता है कहा होता है साइन 18 डिगरी होता है आपका first quadrant में अगर आप quadrant मनाए तो बच्चो this is the first quadrant 0 to 90 तो साइन 18 डिगरी यहां पर लाई करेगा और first quadrant में आपको पता है सारे के सारे अंगल positive होते है clear तो जो हमाना negative आया this is not possible तो what is the answer of sign 18 डिगरी that is equals to minus 1 root 5 by 4 this is my required answer यह value आप लोगो आज से ध्यान रखनी है क्या value रखनी है minus 1 plus root 5 upon 4 या root 5 minus 1 upon 4 maximum question में स्विज होता है और बहुत सारे question इसी values के उपर depend करते हैं for example मैं आपको बताता हूं कैसे यह तो आप लोगों मैंने बता दिया आपने कर लिया होगा मालो मेरे को निकालना है suppose cause 18 डिगरी क्या निकालना है cause 18 डिगरी तो बच्चों आप लोग formula याद है 10th class में बढ़ा था आपने cause square is equal to 1 minus sign square तो अगर मैं आपसे बात करूं formula की 1 minus sign square 18 और इसका जाएगा रूट यह आगई आपकी cause 18 डिगरी अब अगर आपको याद है it become very easy the formula is root 5 minus 1 upon 4 इसका whole square जब आप बच्चों सॉल्व करेंगे जाएगा 5 का square plus 1 का square हो जाएगा 6 minus 2 root 5 upon 16 तो बच्चों सॉल्व करने पर आपका आजाएगा 10 minus 2 root 5 upon 16 root में से सिर्फ आपका 16 बाहर आ रहा है जो की 4 हो जाएगा तो that is the value of cause 18 अब मैं आपसे यह नहीं बोलूँगे कितनी याद रखोगे तुम भी दो बच्चे ही हो हमें याद नहीं होती हो तो तुम कैसे आद कर लोगे सिरफ एक वैल्याद रखनी है sign 18 इस value पे there are lot of other values जो आप बहुत easily find कर सकते हैं जैसे कि मैंने है cause 18 मताती चलो एक मैं आपको ही और बता रहा हूँ आप मुझे एक बाब बता हो अगर मैं आप से कहूँ cost 72 degree के निकाल ली है very good आपको पता है कि इसको ऐसे दिख लो 19-18 that is become sign 18 और sign 18 के value कितनी है बच्चो root 5-1 upon 4 लोग यह यह भी निकल गई और देख लेते हैं मैं इसको बोट को रप कर रहा हूं करना पड़ेगा बस आपको sign 18 की value रखनी है बहुत सारे values निकाल सकते हो आप माल लोग आपको sign 36 की value निकालनी है double angle हो गया 18-36 sign 36 कैसे आएगा 2 sign 18 into cause 18 angle half हो गया half angle formula लगा लिया मैंने आपको बता है sign 2a होता है 2 sign a into cause a यह formula में इसमाल किया है तो बच्चो sign 18 की value कितनी है this is the value of sign 18 root 5 minus 1 upon 4 cause 18 this is the value of cause 18 अब इसको solve करना है या नहीं करना यह depend करता है question to question किस question में कैसे रखा है अगर कुछ solve करना हो तो हम लोग करें कुछ नहीं कुछ नहीं करके हमारा solve हो जाएगा कुछ नहीं कुछ नहीं रखा होगा question में तो बच्च ऑठा sign 36 cause भातर cause 18 there are lot of other values are there जो आप बहुत इसली तरिके से find कर सकते हो clear तो फिलाल में sign 18 नहीं value मांगे चलो ना आपको यहाद होगी है root 5 minus 1 upon 4 तो चलिए अब थोड़े questions कर लें दो-चार question करें को तो आपको clear हो जागा कि यह value हमें कहा लागा नहीं कैसे question में लागा नहीं है आए start करते हैं तो चलिए बच्चों सबसे बहले आप कराने जारा हो वह question जो सबसे पहले हम लोग कोशिश करेंगे formula बनाने की जो हमारा sum वाला formula होता है सब्ट्रेक्ट वाला होता है आपको सोचो जब हमारा यह लिखा हुआ है क्या मैं इसको ऐसे लिसकता हूं साइन 12 को दो बार मतलब 2 साइन 12 की जगे दो बार इसको लिख लिए मैंने ऐसा क्यों करा मैंने ताकि मैं इन दोनों में formula लागा सकूं जब नहीं हम formula लगाते हैं sign sign plus में होते हैं या minus में होते हैं या cos plus में होते हैं या minus में होते हैं तो बच्चों उसका formula what is the formula अब आपको गुशर फोरॉम़े लिख दो तो बड़ी घ्लत बात है पहले आएगा कोज दोनों का सम दिवाइट बाइट फिर आएगा साइन दोनों का सब्ट्रैक्षन दिवाइट बाइट आइट लू तो बच्चों हमें क्या मिला हमें मिल गया यहां पर एकल आपका काउज पूर्त्र ए नो तो मुझे फिर से दो सी मिल गई सब्ट्रैक्शन में लेकिन एक साइन और यह साइन कास गारो एकास कोसे पूरा वाल को यह सम वाले फॉर्म वाले लगा सक geograph हूं तो मैं indigenous c12 ौलिप अगर आपको साइन वाला फामुला यहां लगा था, cause और साइन की फाम में, वैसे आप यहां लगा दीजिएगा, यह फामुला आ जाएगा, two cause, पहले cause आएगा, दोनों एंगल का सम, आप लोगो पता है, दोनों एंगल का सम आता है, divide by two, फिर क्या आएगा बच्चो, फिर आएगा आपका साइन, दोनों एंगल का सब्ट्रेक्शन, divide by two, तो what I got, यहां पर बज़िए आपका 60, two cause 30 degree, यहां कितना बज़िए बच्चो आपका, यहां पर बज़िए आपका, साइन 18 डिगरी और वो भी negative का, अब देखें, आप साइन 18 आगया ना, तो यहां पर हमें साइन 18 की value अगर याद है, तो आप option tick कर दोगे, आपका IT यही clear हो जाएगा, नहीं तो भाई फिर घुमते ले जाओगे, आप कितना answer आया है, देख लेते हैं, cost 30 होगे, आपका root 3 by 2, ठीक है, इस में से minus भाई आई जाएगा, यह आपको पता ही है, minus भाई निकाल लिया, what is sign 18 now, sign 18 की value थोड़ दर पहले हम लोगों ने करें थी, root 5 minus 1 upon 4, मैंने आपका आता यह value आपको याद रखने है, अब आप खुद देखें, आपको कितना answer आगया, पहले बाद तो किसी में negative नहीं दिख रहा, that means negative को इन्होंने अंदर multiply कर रखा होगा, तो बच्चों negative को अंदर multiply कर दो, और root 5 इंटर्चेंज जाएंगे, 1 minus root 5 upon 4, यह मेरा answer है, चेक कीज़े, फटावर root 3 किसमें है, इन दोनों में है, 4 किसमें है नीचे, इस चैनल पर बहुत सारे conceptual questions की conceptual videos में डाल रखे हैं, tricks की डाल रखे हैं, उनको जाकर देखो, प्लेलिस में जाकर देखो, चलिए next question में आप उकराने जारा हो, ध्यान से देखना, भाई, दो question लिग देए, एक साथ, आप मुझे एक बाद बता हो, इसकी value तो मुझे पता है, साइन साथ की value कितनी होती है, बच्चो, root 3 by 2, लोग आप लोग रख दी, बात खतम, बहात्तर का नहीं पता, लेकिन 18 का multiple है, और मुझे ये भी पता है, कि अगर मैं इसको cos में change करूँगा, तो cos 90 minus 72 लिख सकता हूँ है इसको, that it will become cos square 18, अब बच्चो कुछ दिर पहले जो आपको मैंने concept बदाया था, उस time पर cos 18 की value करवाई थी, अगर आपको नहीं याद, तो 1 minus sin square 18 लिख सकते हैं, sin 13 के अब आपको याद है, lcm लेके solve कर देना, लेकिन मुझे cos 18 की भी याद हो गई, क्या थी, root 10 plus 2 root 5 upon 4, मैंने लिख दी, इसका whole square, यहां कितना आगया, root 3 by 2 का whole square, तो बच्चों यह क्या हो गया हमारा, what is this, root 10 plus root 5 upon 16, यह कितना आजाएगा, 3 upon 4, now अगर आप lcm लेंगे, what it become, 10 plus 2 root 5 minus, यह हो जाएगा 12, तो यह होगे आपका, 2 root 5 minus 2 upon 16, 2 कॉमन निकालगे, आप cancer out करोगे, the answer is root 5 minus 1 upon 8, this is the required answer, hence proved, come to the next question, यह second question मैं लिखावा, द्यान से जेखना इसको भी, आप मुझे एक बाह पता हो, यहाँ पर sign 24 है, अब 24 तो 18 का multiple नहीं है, तो प्रॉलम होगी ना, तो इसमें हम लोग कुछ और रही है, सोचेंगे, formula देख लो, शायत formula लग जाए, एक मेरा पास formula होता है, अगर आपको ध्यान हो, sin square a minus sin square b, that is equals to, sin a plus b, sin a minus b, तो बच्चों trigonometry है, प्रादिमाद खराप पड़ती है, समझ नहीं आता, कौन सा formula कहां लगा लें, लेकिन मेरे भाई, जहां पर जिस formula कहां हो जाएना, वो लगा जाना चाहिए, और वो समझ कैसे आएगा, practice, and nothing else, different concept, और questions की practice, आप देखो, ये वाला formula में, मैं यहां भी तो लगा सकता था, पर यहां क्यों नहीं लगा है मैंने, क्योंकि मुझे दिख रहा है, जब मैं minus करूँगा, तो 12 हो जाएगा, sign 12, फिर मेरे को आतनी निकालना, और जब मैं plus करूँगा, तो 132 आएगा, वो भी नहीं पता मुझे, लेकिन मुझे यहां दिख रहा है, अगर मैं यहां फार्मल लगा दूँँगा, 24 में 6 माइनस, sign 12, बैट जाएगा, तो आपको सोचो, LHS में जब मैं यह फार्मल लगा हूँगा, what I get, 24 माइनस 6, और दूसरे में कितना हो गया, 24 प्लस 6, यह तो कोशन ही खतम हो गया, तो बच्चो, होता क्या है, जो फार्मल लगा जहां काम आजा है उसको महाँ पेल देना चीए, यह निसमितना चीए, यह फार्मल लगा है क्यों लगा, अरे भाई इससे अंसर आ रहा है, इसलिए लगा, sign 18 degree is very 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 important value बहुत लोग इसको neglect कर देते हैं लेकिन जो समझदार लोग होते हैं या जो बड़ावर इंस्टिट में त्यारी कर रहे होते हैं जिनको जेए क्लियर करना है फॉर्स सेंग लाना है वो 11th class से ही sign 18 की value याद करनी शुरू कर देते हैं तो अगर आप 11th class के student है तो बेटा पूरी वीडियो देखकर अराम से तसलिज़े एक एक question कर लेना come to the next question सर आस तो मझे आ रहा है आस तो बस question नी question कराते चले जाओ तो चलो बच्चो दो question कर लेते हैं एक साथ करेंगे ध्यान से देखना sign 36 की value root 5 plus one upon four proof करने है और हमें इसकी value निकालनी है यह तो चलो बच्चार करते हैं यह छोटा दीख रहा है मुझे ठीक है तो पहले cos 36 पर देते हैं क्या cos 38 का multiple है अगर है तो हो जाएगा तो यह हमारे बास formula होते हैं yes 18 दूनी 36 आप मुझे एक बाह बताओ cos 2 theta के formula कौन कौन से होते हैं तीन होते हैं टू को स्कौर थीटा माइनस वन माइनस 2 sin square theta और cos square theta माइनस sin square theta बच्चो जिसकी value यादा उसका formula लगा देना मुझे sin 18 की यादा है तो मैं यह वाला formula यूज कर रहा हूँ तो बच्चो जब मैं cos 2 into 18 की value यूज करूँगा तो 1-2 sin square theta angle half यह लिख दूँगा हो गया question सैंट हर की value बताओ पटाओ root 5-1 upon 4 आप लोगो पता है इसका whole square करना है बस आप लोगो जब अच्छो whole square करेंगे तो उपर आ जाएगा पांच और एक 6-2 root 5 नीचे आगया आपका 16 तो दो से एक अटा आठ बचा एल से मनुगा आठ ने च्छे गया कितना बचाएगा टू और माइनस माइनस प्लस का 2 root 5 upon 8 वन कॉमा निकला root 5 plus 1 upon 4 दिस इस दा required value of cost 36 अब मेरे आप लोगों से एक request है ठीक है जो बच्चे इस वीडियो को पूरी एंट देख रहे हैं उन लोगों से request है sign at 13 की value आप लोगों नहीं याद कर ली root 5 minus 1 upon 4 cost 36 की वियाद कर लो root 5 plus 1 upon 4 सिरफ minus का difference है आपको याद हो योगी अब आप मुझे एक बाव बताओ त्यहां से कॉस फॉर्टी एट साइंग बारा क्या इंद में से 18 का multiple है अगर है तो मैं कुछ और सोचूँगा नहीं है नहीं है क्या सम्प्रोड्रेक्ट ये फॉर्मुला इस हो पा रहे हैं हो जाएंगे है अगर मैं इसको व्वाला वाला आदूहां आप लेकिन मेरे पास एक डालेक्ट फॉर्मुला भी है कॉस्क्वाइर माइनस साइंसक्वाइर का ये कॉस में होता है कॉस a-b कॉस इप्लस बी जैसे मैंने आपको साइन का बताया था ना आप यस वीडियो में आपको मैंने फोम्मली बता जिए दो तिन फोम्मली वो भी आपको याद हो गए हैं तो इस वीडियो इस वेरी इंपोर्टेंट तो चलिए आगे करते हैं इस क्वेश्चन को आप देखो जब मैं इसको लेकर स्टार्ट करूं यह गए काउस इन दोनों का सम 60 अरे वह चलो फिर विया आपको एक बार लिख देता हूं और काउस इन दोनों का सब्ट्रेक्शन 48-12 विद्विकम कॉस 60 विकम कॉस 36 अपको बता है कितना होता है हाफ एंड वाट इस कॉस्टेश्च अब आपको याद है इस कोशन बिकम वेरी सब्सक्राइब आपको याद नहीं है न तो आप पहले कोशिश करोगे फटावर्ट डबल एंगल फॉर्माल अगर साइन एटीन की वैल रखकर कॉस्टेश्च अबर जाएंगे तो बैटर है कुछ दो चार्च याद रख लो अगर दो रैंक फस्त लाना तो याद रखना ही सब्सक्राइब पड़ेगा कौश 36 कितना हो गया रूट 5 प्लस 1 अपन 4 भाया कोश्चन फिनिश हो गया मेरा लिए विज़ा रहा है तो बच्चो लास्ट ली में एक दो कोशन आप गवार कान जा रहा हूं वीडियो जादा लंबी जाएगी मैं पता है आप लोग ज्यादा लंबी वीडियो नहीं देखते हो चले स्टार्ट करते हैं यह देखिए बच्चो आज की वीडियो के चार्ड करते हैं पहले वाला कुशन करते हैं ताकि आपको इधर का स्पेस हम बाद में उसकरते हैं तो यह आपको क्लियर ली विजिवलो तो बच्चो सिंपल थी बाता मुझे बताओ साइन बारा साइन जाओं कौन सी यूज करूं देखो यह तो साथ दिख रहा है में बार तू साइन ने साइन बी का फार्मला यूज कर सकूं फिफ्टि फोर मैंने अलग रखा तो बच्चों आप मुझे बताओं यहाँ पर क्या फोर्मला लगया तू साइन ए साइन बी दोनों साइन में कॉस का फॉलेगा दोनों का सप्रेक्शन वाला पहले आएगा आपका कॉस कोई फरखनी पड़ेगा कोई फरखनी पड़ेगा कॉस में ठीक है माइनस कॉस एपलस भी ड़ेट इस सिक्स्टी साइन 54 को आप लिख सकते हैं 90-36 जोगी प्लस वन भाई फोर इस अगया को याद रखना है अचा इसमें क्या करूं करना क्या यह कॉश्च आगया इसमें भी वैलिट रभ दीजिए कॉस्ट आपको बता हाफ होता है इट बिकम वेरी इजी अरे भावरे यह कितना हो जाएक लेने पर फोर इस लें तू यहां आजएगा तो यह जाएगा रूट 5-1 अरे वाह तो बच्चों नीचे तो आगया आपका 16 लो भाई है जो हमारा आंसर था उसका वन अपन एट था उसका हाफ तो आ गया अचा उप उपर कितना आजाएगा उपर आजाएगा आपका 4 मीचे आगा 32 दांसर इस वन अपन एट क्लियर इट इस वैरी इजी तो बच्चों बहुत इजी कोशन होते हैं बस आपको थोड़ी सी वैली ज्याद रखनी है क्योंकि जब हम लोग को वैली ज्याद नहीं होती ना तो एक कैसे करें अठारे की वैली और यार कहसे करें 36 चलो इस कोशन पर आजाओ लेकि चल रहा हूं बच्चों ध्यान से देखो पाई बाई 10 और 9 पाई बाई 10 इन दोनों का पाई आ रहा है यह दोनों एक दूसरे में चेंज हो रखते हैं तो अगर आप ध्यान से देखोगे इस इसी चीज को कॉस 9 पाई भाई 10 क्या मैंस को ऐसे ले सकता हूं यह द्यानिकी माइनस कॉस पर पाई इंच्लेर सिमिल सिमलरी बच्चों सेकिंड वाला है कोस 7 पाई बाई 10 इसको मैं से लिख सकता हूं पाई माइनस 3 5 by 10 ठीक है लोगों तो गोई आदेगा तो यह निक हमाले थीटा हो गया that it become minus cos 3 5 by 10 yes or no तो आपकी जो LHS हो गई बच्चो वो यह हो गई 1 plus cos 5 by 10 1 plus cos 3 5 by 10 1 minus अब मैंने cos 7 की जागे यह लिख दिया cos 3 by 10 और इसकी जागे मैं लिख दिया यह value 1 minus cos 9 5 by 10 जहां से देखना यह किसलिए करा मैंने क्योंकि बच्चों जब यह दोनों आपसे multiple हो जाएगी ना a square minus b square का formula लगेगा और इन दोनों में भी आपका a square minus b square का formula लग जाएगा तो यह हो गया a square minus b square pi by 10 और यहां पर हो गया a square minus b square 3 pi by 10 got it now what it become 1 minus 4 square हो गया आपका sin square theta formula है 1 minus korn square हो गया आपका sin square theta अब अच्छों ध्यान से देखो pi by 10 कितना होता है pi होता है x plus c divided by 10 that is 18 degree तो what it is this this is sin square 18 और आपको इसकी value पता है root 5 minus 1 by 4 इसका square clear जहां तक तो हम आ गये अच्छा आप इसकी बात करें तो कितना हो गया तीन से multiply लेकर 18 और 18 यह चाओन भाई sin जाओन के value नहीं पता मुझे क्या गरूं कोई बात नहीं चेंज कर लीजिए आप मुझे बाब बताओ क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं कॉस 90 माइनस थीटा तो कितना हो जाए यह जाएगा आपका इसको स्क्वाइर के अंदर इंदर multiply करूंगा तो उपर लग जाएगा ए माइनस बीका फार्मुला इसका मैने बीका वाला फार्मुला नीचे हो गया आपका चार चॉक 16 और इसका होल स्क्वाइर है तो कितना हो गया यह आपका जहीं में आते रहते हैं कोशन मैंने 222 के बीका को कोशन कराया था ठीक है तो these are the very important question thank you very much बच्चों अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज सब्स्राइब कर देना चैनल को और अपने दोस्तों के पास भी भेज़ दीजिए शेयर कर दीजिए ताकि वो लोग भी सब्स्राइब कर सकें लाइक जिरू करते हैं वीडियो को बाई बड़ी बड़ी thank you very much मिलत